एवरीवन, आज हम कर रहे हैं wood despatch 1854 के अंदर आया था, जो हम इंडियन एजुकेशन की बात कर रहे थे ब्रिटिश रूल के टाइम पे, तो उसी का ही एक पार्ट है। तो इसको अच्छे से समझते हैं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, B.Ed में शॉर्ट आंसर में भी पूछा जा सकता है, लॉन्ग में भी आ सकता है। तो इसको देखते हैं। तो सबसे पहले जो वुड थे, charles Wood थे, वो क्या थे, प्रेसिडेंट थे हमारे ईस्ट इंडिया कंपनी के, board of control East India company के। उन्होंने क्या किया था, एक डिस्पैच भेजा था सबसे पहले, किसको, लॉर्ड डलहौजी को भेजा था। मतलब एक रिपोर्ट सबमिट की थी एजुकेशन के ऊपर, स्पेशली जो इंडियंस हैं उनके लिए। तो उनके अकॉर्डिंग जो एजुकेशन में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात उन्होंने की वो थी जो हमारी वर्नाक्युलर लैंग्वेजेस है, जो स्थानीय मातृभाषा है, उसको बहुत इंपॉर्टेंस दी। उन्होंने कहा कि जो इंडियन स्कूल्स जो है वो उनकी जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस है वो क्या होनी चाहिए, वर्नाक्युलर लैंग्वेजेस होनी चाहिए। और ये रिपोर्ट जो थी हंड्रेड पैराग्राफ्स के अंदर सबमिट करी गई थी। ओके, इसके अलावा जो इसके अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो ये थी कि ये फर्स्ट टाइम इंडिया के अंदर पार्लियामेंट के थ्रू जो है पास हुई थी। इससे पहले जितनी भी हमारे पास रिपोर्ट्स आई थी वो इतनी मतलब सीरियस नहीं लिया गया था, मतलब इंडियंस के लिए तो उसमें कुछ था ही नहीं था, बट अपने मतलब के लिए था। लेकिन ये पहली रिपोर्ट थी जिसमें इंडियंस के बारे में भी सोचा गया था। ठीक है, फर्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या थी कि पार्लियामेंट द्वारा इन्वेस्टिगेट की गई थी सीरियसली और सैम्पथेटिकली। और इसको क्या है, हाई स्कूल, इसमें जो फर्स्ट हमने प्राइमरी देखा कि प्राइमरी जो स्कूल्स है उसमें मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन क्या होनी चाहिए, इंग्लिश होनी, सॉरी हिंदी होनी चाहिए, और जितनी भी हमारी वर्नाक्युलर लैंग्वेजेस हैं वो होनी चाहिए। और हायर स्कूल्स के अंदर एंग्लो वर्नाक्युलर मीडियम होना चाहिए, मीन्स वहाँ पे आप इंग्लिश को भी कंटिन्यू कर सकते हो और अपनी मातृभाषा को भी कंटिन्यू कर सकते हो, तो ये चॉइस होनी चाहिए। फिर जो है कि English should be the medium of instruction अगर हो तो वो कहाँ हो, हायर लेवल पे हो, लेकिन प्राइमरी लेवल पर उसको मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस नहीं रखेंगे। फिर जो है ये जो wood despatch की जो रिपोर्ट थी इसको कंसिडर किया जाता है as a Magna Carta of English education in India. तो इसका क्या मतलब है इसको हम डिटेल से अभी समझते हैं। तो wood despatch को मैग्ना कार्टा क्यों कहा जाता है, इसके दो रीज़न हैं। जो फर्स्ट ऑफ ऑल जो रीज़न बताया जाता है जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जो इंग्लैंड के अंदर बारह सौ जो पंद्रह ईस्वी थी उसके अंदर एक कोई भी ब्रोंज के द्वारा एक पर्टिकुलरली कोई ऐसा इशू जो है वो पास किया गया था पार्लियामेंट के थ्रू, ठीक है, by the king of the England. तो वहाँ पे जो कोई भी ऐसी चीज़ जो कि पब्लिक के हित के बारे में बात करती है और वो पार्लियामेंट से पास होती है फर्स्ट टाइम, तो उसको हम मैग्ना कार्टा कहते हैं, ठीक है। तो Magna Carta of Indian education Wood Despatch को कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो है फर्स्ट टाइम पास किया गया था और इंडियन के मतलब फेवर में था, उनकी भलाई के लिए था, ठीक है। इसका जो सेकंड रीज़न है वो, इसका सेकंड रीज़न क्या है कि इसको wood despatch को मैग्ना कार्टा क्यों कहा जाता है कि इसने रेवोल्यूशनरी चेंज लेकर आया कि Indian history of Indian education के अंदर, जो कि एक प्रैक्टिकल अप्रोच थी। इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था और फर्स्ट टाइम पार्लियामेंट से पास हुई थी। और इसलिए जो है इस रिपोर्ट ने क्या किया, जो डाउन फिल्ट्रेशन थ्योरी थी जो कि हमने उसमें देखी थी हमारे इंट्रोडक्शन पार्ट के अंदर, ब्रिटिश रूल के अंदर जो एजुकेशन है फर्स्ट जो वीडियो है उसके अंदर देखी थी कि जो डाउन फिल्ट्रेशन थ्योरी क्या है, ठीक है, वो पूरी तरह से क्या हो गई यहाँ पे रिजेक्ट कर दी गई कि ठीक है। उसके अंदर क्या था कि सिर्फ उनके फेवर के बारे में सोचा जा रहा था, वेस्टर्न और गवर्नमेंट के फेवर में, इंडियन के बारे में नहीं सोचा जा रहा था, इसलिए इसको डाउन फिल्ट्रेशन थ्योरी कहते थे।
तो वो कम्प्लीटली इन दो रीज़न के कारण जो है रिजेक्ट हो गई wood's despatch के कारण। नेक्स्ट देखते हैं recommendation of a Wood despatch कि उन्होंने क्या सुझाव दिए अपनी इस रिपोर्ट के अंदर। सबसे पहले कोर्स ऑफ स्टडी के अंदर तो उन्होंने क्या किया, रिकॉग्नाइज किया जो हमारी वर्नाक्युलर लैंग्वेजेस हैं जैसे संस्कृत, अरबिक, पार्सियन, तो इन्हीं के अंदर जो है स्टडी की जाए, इन्हीं के अंदर रेगुलर इंस्टीट्यूशंस को चलाया जाए। फिर है hierarchy of education was systematically, जो हमारे पास हायरार्की है, हमारी जो भी एक सिस्टम चलता आ रहा है वो ऐसे ही चलना चाहिए, जैसे पहले प्राइमरी एजुकेशन, फिर मिडल, फिर हाई, फिर कॉलेज, फिर यूनिवर्सिटी। फिर है हमारे पास स्टेज ऑफ एजुकेशन के अंदर दो स्टेजेस के बारे में हम बात करेंगे। सब फर्स्ट ऑफ ऑल है यहाँ पे प्राइमरी एजुकेशन, तो इसमें वही चीज़ है कि वर्नाक्युलर लैंग्वेजेस को प्रमोट किया जाए, सेटअप किया जाए हर एक मतलब क्षेत्र के अंदर इंस्टीट्यूशन को, और at least one government school open होना चाहिए किसी भी एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर, एक वन क्या कहते हैं गवर्नमेंट स्कूल होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं। अब हमारे पास हायर एजुकेशन, तो हायर एजुकेशन के अंदर क्या है कि जो लंदन यूनिवर्सिटी में जैसे इस्टेब्लिशमेंट है, जैसे उनके रूल है और जैसे उनका मॉडल है, ऐसे ही मुंबई, मद्रास, कलकत्ता के अंदर जो है सिटीज़ के अंदर वैसे इंस्टीट्यूशंस को, यूनिवर्सिटीज़ को बनाया जाएगा, रखा जाएगा और सिस्टमेटिक मेथड से एजुकेशन होगी और जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है वो इंग्लिश भी होना चाहिए यूनिवर्सिटी लेवल पे। ओके, फिर नेक्स्ट जो है हमारे पास वो है, तो हमारे पास वीमेन एजुकेशन, इसमें क्या है कि जो इंकरेज किया जाएगा ग्रांट एंड एड्स के लिए कि बढ़ाए जाएं जो महिलाएं हैं उनकी एजुकेशन के लिए, और गवर्नमेंट को भी क्या किया जाएगा कि उनके फेवर के अंदर जो है बात रखी जाए उनको असिस्ट करने की। डिस्पैच के अंदर टीचर ट्रेनिंग की बात की कि हर जो क्षेत्र है इंडिया का उसके अंदर क्या किया जाए, एक ट्रेनिंग स्कूल खोला जाए जो कि प्रॉपर और एफिशिएंट लर्निंग के ऊपर काम करे टीचर की। फिर है वोकेशनल एजुकेशन, इसके अंदर क्या है कि जो भी हमारी वोकेशनल चीज़ें होती हैं जैसे कि पोट्री हो गया या जो भी आ, क्या कहते हैं प्लम्बरिंग हो गई, इस टाइप की जो चीज़ें हैं उनको जो है सेटअप किया जाए, बच्चों को क्राफ्ट की एजुकेशन दी जाए। बहुत सारे जो कॉलेजेस हैं उसको जो है अलग अलग प्लेसेस के अंदर स्टैब्लिश किया। ग्रांट्स एंड एड सिस्टम, इसके अंदर क्या है कि ग्रांट एंड एड सिस्टम के अंदर जो भी हमारी इंस्टीट्यूशन है उनके ऊपर वही चीज़ पैसा लगाया जाए, जो हमारी प्राइवेट इंटरप्राइजेज हैं वो भी जो है मिलकर काम करें, जैसे एन जी ओज़ हो गए और सोशल जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, ताकि जो है क्वालिफिकेशन को और एजुकेशन को इम्प्रूव किया जा सके। फिर नेक्स्ट है हमारे पास, तो अब हमारे पास public instruction, department of public instruction खोले जाएँ भारत के भिन्न भिन्न देशों के अंदर, ठीक है, ताकि जो है जो भी लेके प्रॉब्लम्स हैं वहाँ पे जाके जो पब्लिक्स है वो डिस्कस कर सकें। उसके बाद है एजुकेशन एंड सर्विस, जो भी लेके गवर्नमेंट जॉब के लिए क्वालिफायर्स जो हैं, जो भी सेलेक्ट किए जा रहे हैं उनके पास एक अच्छी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। हायर क्वालिफाइड पर्सन भी प्रेफर, जो ज़्यादा क्वालिफाइड होंगे उनको ही प्रेफर किया जाएगा, ठीक है। फिर है इसके हमारे कि क्या इसका इम्पैक्ट आया wood's despatch का फिर हमारी एजुकेशन के ऊपर, वो देखते हैं। इम्पैक्ट क्या रहा wood's despatch का। तो सबसे पहले जो भी यूनिवर्सिटीज़ की बात की गई थी कि इस्टेब्लिश की जाए वो 1857 के अंदर हो गई, क्योंकि 1854 के अंदर उसने बात करी थी अपनी रिपोर्ट के अंदर और ये इस्टेब्लिश हो गई थी 1857 के अंदर। फिर जो हमारे पास ऑल प्रोविंस है जैसे कि एजुकेशन डिपार्टमेंट वो सेटअप किए जाए सभी प्रांतों के अंदर जो भारत के, वो सेटअप किए जाएँ। फिर जो स्पेशली स्कूल खोले गए वीमेन एजुकेशन के ऊपर, और फिर एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूशन है जैसे एट बिहार एंड रुड़की, जो आईआईटी रुड़की है वो भी उसी टाइम पे इंजीनियरिंग वाला को जो कॉलेज है वो उसी टाइम पे इस्टेब्लिश किया गया था।
उसके बाद है पंजाब यूनिवर्सिटी जो है वो भी wood despatch के बाद ही इस्टेब्लिश हुई। तो ऐसे करके ट्वेंटी थ्री कॉलेजेस जो हैं इससे प्रभावित हुए और, और उसका जो असर है वो आज भी हम देख रहे हैं। तो इसलिए इसको कहा जाता है कि ये इंडियन हिस्ट्री के अंदर बहुत बड़ा रोल प्ले करके गई थी wood despatch. तो 83 जो है हायर एजुकेशन जो है यूनिवर्सिटीज़ ओपन हो गई थी उसके लिए, और ये बढ़कर 62 हो गई थी एटीन एटीन टू तक, ठीक है। तो इसके साथ ही हमारा ये wood despatch है वो कवर होता है। और नेक्स्ट हम करेंगे कि जो वार्धा रिपोर्ट है जो गांधी जी ने दी थी, तो वो क्यों आई और उसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि ये जो रिपोर्ट थी इसने काम तो किया लेकिन उतना भी काम नहीं किया। जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन था वो इंग्लिश ज़्यादा एम्फेसाइज़ किया जाता था, तो गांधी जी ने उसके ऊपर फिर अपनी रिपोर्ट एक सबमिट की, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर स्टडी करेंगे, ठीक है। तब के लिए thank you so much for watching and keep like, subscribe and share.